छत्तीसगढ़ में लोकसभा चुनाव के लिए कांग्रेस और BJP दोनों ही राजनीतिक दलों ने अपनी अपनी तैयारियाँ शुरू कर दी है। छत्तीसगढ़ की गिनती BJP और कांग्रेस के बीच सीधे टक्कर करने वाले राज्यों में की जाती है। ऐसे में इस बार भी लोकसभा चुनाव में मुकाबला रोचक होने की संभावना है। लेकिन साल 2019 में हुए लोकसभा चुनाव के परिणाम पर अगर नजर डालें तो आंकड़े पूरी तरीके से BJP के पक्ष में रहे हैं, क्योंकि 15 साल के बाद सत्ता में लौटी कांग्रेस को विधानसभा चुनाव में एक तरफा जीत मिलने के बाद भी लोकसभा चुनाव में सिर्फ दो ही सीटें मिल पाई थी। लोकसभा में सबसे छोटी जीत BJP की रही तो सबसे बड़ी जीत भी BJP के खाते में रही। कांकेर लोकसभा से मोहन मंडावी सिर्फ 6,914 वोटों से चुनाव जीते थे, जबकि दुर्ग लोकसभा से विजय बघेल तीन दशमलव इक्यानवे लाख यानी कि तीन लाख इक्यानवे हजार वोटों से जीतकर सांसद बने थे। वहीं कांग्रेस ने जिन दो सीटों पर जीत हासिल की थी उनका आंकड़ा महज छब्बीस हजार अड़तीस वोटों का ही रहा है। बता दें कि पांच साल सत्ता के बाहर रहने के बाद BJP सरकार बनाने में सफल हुई है और मोदी की गारंटी के साथ वो लोकसभा चुनाव में उतरने की तैयारी कर रही है। तो वहीं दूसरी तरफ कांग्रेस महँगाई, बेरोजगारी, देश की संपत्तियों को बेचने जैसे कई राष्ट्रीय मुद्दों को लेकर चुनावी मैदान में उतरने की तैयारी कर रही है।